ये चार चीज़ें हैं जो आप आपस में मिक्स करके gudhal के पौधे को दीजिए। इससे क्या होगा, पौधे की जड़ें बहुत मजबूत होंगी, फूलों की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा आएगी। पत्ते अगर पीले पड़ रहे हैं gudhal के तो फिर वो हरे होना शुरू हो जाएंगे और बहुत चमकदार होंगे। साथ ही साथ फूलों का आकार भी बढ़ेगा। इन्हें मिक्स करके बस आप अपने gudhal के पौधे में महीने में एक बार दे दीजिए। अमेजिंग रिजल्ट आपको Plants के अंदर मिलना शुरू हो जाएगा। साथ ही मैं आपको एक ऐसा इंसेक्टिसाइड बताने वाली हूँ जिसके इस्तेमाल से पौधे में अगर कोई कीड़े लगे हैं तो वो वापस नहीं आएंगे। देखिए, इंसेक्टिसाइड तो सब स्प्रे करते हैं, लेकिन ये जो सफ़ेद मिलीबग होती है ये बार-बार वापस आती है। तो सही तरीके से किस तरीके से स्प्रे करना है वो मैं आपको बताऊंगी, इससे फिर ये बार-बार वापस नहीं आएंगी। तो देरी ना करते हुए चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये gudhal का प्लांट है और इसमें कलियां तो खूब हैं, फूल भी खूब हैं, लेकिन आप देखिए फूल उतने सुंदर तरीके से खिले हुए नहीं दिख रहे हैं। तो ये इंडिकेशन है कि हमारे प्लांट में पोषण की कमी है। देखिए कलियां हैं खूब सारी, पत्ते भी आपको हरे भरे दिख रहे होंगे, लेकिन फूल उतने अच्छे से खिल नहीं पा रहे हैं जितने अच्छे से उन्हें खिलना चाहिए, उतने सुंदर नहीं दिख रहे हैं। तो इसके लिए मैं आज आपको कुछ खाद बताऊंगी। तो उस खाद के लिए सबसे पहले मैंने एक प्लेन प्लेट ले ली है। इसी में अब मैं ये चारों खाद डाल के आपको दिखाऊंगी, एक एक करके खाद का नाम बताऊंगी। उसके बाद फिर प्रॉपर इसे कौन से रिजल्ट मिलने वाले हैं किस खाद से, वो भी एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपको पता चले कि किस खाद से क्या फ़ायदा होता है। तो सबसे पहले मैंने बोन मील का इस्तेमाल किया है, एक चम्मच बोन मील है। ये आप दो महीने में सिर्फ एक बार इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद एक ही चम्मच मैंने फिर नीम की खली का इस्तेमाल किया है और ये नीम की खली आप हर महीने दे सकते हैं, मतलब महीने में एक बार पौधे को दे सकते हैं। उसके बाद फिर एक चम्मच मैंने यहाँ पे एप्सम सॉल्ट का इस्तेमाल किया है। एप्सम सॉल्ट भी आप दो से तीन महीने में एक ही बार देंगे, इसको भी हमेशा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर चौथे नंबर पे जो मैं ले रही हूँ वो है केले के छिलके। तो ये सूखे हुए केले के छिलके हैं। ये आप आ, मैंने लगभग यहाँ पे एक सूखा छिलका लिया है केले का पूरा और उसको प्रॉपर अच्छे से ड्राई कर लिया है। इतना ड्राई कि हाथ से तोड़ने पे ही ये इजीली टूट जा रहा है। अब हमने ये जो चारों खाद बना ली हैं, इससे प्लांट को क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं अब मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, खाद को देने से पहले मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करनी है। लेकिन गुड़ाई करते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो gudhal की जड़ें होती हैं वो ऊपर ही रहती हैं, ज़्यादा गहराई में नहीं होती हैं। मतलब गहराई में रहती हैं लेकिन ज़्यादातर ऊपर भी होती हैं। तो इसलिए बहुत गहरी गुड़ाई नहीं करनी है, बस ऊपरी लेयर हल्की सी जो मिट्टी होती है उसी की गुड़ाई करनी है।
और गुड़ाई करने के बाद खाद देने का जो सही प्रॉपर तरीका होता है उसके लिए क्या करना होगा, तो गुड़ाई करके जो मिट्टी हमने लूज़ की है उसे हम बाहर निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक खाली बर्तन ले लिया है और मिट्टी जितनी भी मैंने लूज़ की है उसे मैं उसी बर्तन में निकाल लूँगी। सिर्फ उतना ही जितना हमने गुड़ाई की है, लगभग एक से डेढ़ इंच तक की मिट्टी। इससे ज़्यादा मिट्टी बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इन सभी मिट्टियों को जो स्टेम होती है प्लांट की मेन स्टेम, उसके नज़दीक भी पहुंचा सकते हैं। देखिए इस तरीके से, जैसे अभी मैं वीडियो में कर रही हूँ। तो मैंने थोड़ी सी मिट्टी निकाल ली है, बाकी थोड़ी मिट्टी मैं स्टेम के नज़दीक कर रही हूँ ताकि आपको बता सकूँ कि किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो ये दोनों में कोई भी तरीका आप यूज़ करिए, दोनों ही इफ़ेक्टिव हैं। अब इसके बाद खाद जो हमने बना के तैयार की थी उस खाद को हम ये जो सर्कल हमने बनाया है इसी सर्कल में डाल देंगे। देखिए प्लांट की जो सूखी पत्तियां और स्टेम्स वगैरह होती है ना, उसको समय समय पे रिमूव करते रहें तो ये भी Plants के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए अब जो हमने खाद बना के तैयार की थी वो हम अपने प्लांट में डाल देते हैं। और साथ साथ में मैं आपको अब बताऊंगी कि किस खाद से हमारे पौधे को क्या फ़ायदा मिलने वाला है। देखिए हर खाद का अपना अलग रोल होता है, इसलिए सभी खाद उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितना कि दूसरी खाद। तो इसलिए ये नहीं कि ये डाल दें, अगर ये खाद नहीं है तो वो खाद डाल दें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बोन मील की। Bone meal phosphorus rich fertilizer होता है, इसमें कैल्शियम भी पाया जाता है। ये पौधे की जड़ों को बहुत ही ज़्यादा घना बनाता है, साथ साथ में जो स्टेम्स वगैरह होती है उनको मजबूत करता है। और सेम अगर आपके पास बोन मील नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे रॉक फॉस्फेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे जो चौक आती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो फॉस्फोरस होता है वो gudhal के प्लांट को बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं चाहिए, तो आप दो महीने में एक ही बार यूज़ करें। फिर ये नीम की खली है और नीम की खली से प्लांट में बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की जो ज़रूरत होती है वो पूरी होती है, साथ ही साथ इंसेक्ट भी पौधे से दूर रहते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पे जो खाद है ये है केले के छिलके। तो केले के छिलके में पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है। पोटेशियम का काम होता है फूलों की क्वांटिटी को बढ़ाना, उसके साइज़ को बड़ा करना। इसके बाद नंबर आता है एप्सम सॉल्ट का। तो एप्सम सॉल्ट क्या है? एप्सम सॉल्ट से पत्ते बहुत चमकदार होते हैं, ये न्यू ग्रोथ को बढ़ावा देता है और इससे भी फूलों के आकार में और क्वांटिटी में बहुत इजाफा होता है। इन चारों खाद को अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद जो हमने गमले में सर्कल बनाया है उसी सर्कल में हम इस खाद को डाल देंगे। जिस खाद को मैंने जितने महीने पे डालने के लिए कहा है उसका आपको विशेष ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि आप हर चीज़ को हर महीने यूज़ कर सकते हैं, तो जो टाइम मैंने बताया है उस टाइम को मेंटेन रखेंगे। अब देखिए जो भी खाद मैंने मिक्स की है वो सब मैं इसी Plants के चारों तरफ डाल दे रही हूँ। अब इससे हमारे Plants की ऑल ओवर ग्रोथ होगी। अभी एक fertilizer और है जो मैं डालने वाली हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको इंसेक्टिसाइड बताऊंगी कि इंसेक्टिसाइड का सही उपयोग किस तरीके से किया जाना चाहिए जिससे कीड़े हमेशा के लिए पौधे से दूर हो जाएं। तो देखिए खाद मैंने चारों तरफ डाल दी है और उसके बाद जो मिट्टी मैंने स्टेम के नज़दीक की थी मैं उसी मिट्टी से ये सारी खादों को कवर कर दे रही हूँ।
इसके बाद अब हम नाइट्रोजन रिच fertilizer देंगे। तो मैं यहाँ पे वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ। और जैसे इस समय गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो आप अगर गोबर की खाद देना चाहते हैं तो फिर वो लिक्विड फॉर्म में दें, उसको ऐसे सॉलिड फॉर्म में ना दें। और अगर वर्मी कंपोस्ट है तो आप उसको इस तरीके से दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लगभग तीन मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट लिया है और जो खाद और मिट्टी थी उसके ऊपर एक लेयर बिछा दी है। अब आप चाहें तो फिर मिट्टी की एक लेयर वर्मी कंपोस्ट के ऊपर भी डाल दें ताकि ये खाद भी हमारी अच्छे से कवर हो जाए। तो मैंने बस थोड़ी सी मिट्टी जो बाहर निकाली थी आप लोगों के सामने ही अभी वीडियो में, वही मिट्टी से मैंने वर्मी कंपोस्ट को कवर कर दिया है। अभी ये ये देखिए प्रॉपर मेरे पौधे को खाद मिल गई है। अब इसके बाद हम पौधे को पानी देंगे। gudhal का जो पौधा होता है उसको कम से कम गर्मी में, जैसे अब बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है तो कम से कम छः घंटे की डायरेक्ट सनलाइट दीजिए तो बढ़िया रिजल्ट मिलेगा और बहुत तेज़ धूप से बचाएँगे इसे। अब बात कर लेते हैं सफ़ेद चिपचिपे कीड़े की जो पौधे पे अक्सर लग जाते हैं। देखिए मेरे Plants पे अभी इक्का दुक्का ही लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ये शुरुआती समय पे अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो फिर आगे आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसको कंट्रोल करने के लिए मैं यहाँ पे जो स्प्रे करने जा रही हूँ उसको कैसे तैयार करना है चलिए बताती हूँ। तो मैंने एक लीटर पानी लिया है, उसमें मैं पाँच एम एल नीम ऑयल का जो लिक्विड है वो डाल रही हूँ। ये डायरेक्ट मिल गया था मुझे नर्सरी पे, तो मैंने इसको ख़रीद लिया था। इसमें कुछ अलग से ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इसे पानी में डालना है और उसके बाद इसको स्प्रे करना है। तो एक लीटर में पाँच एम एल डालना है, तो मैंने इसको डाल के और बोतल को बंद कर लिया है। और स्प्रे करते समय आप ध्यान रखेंगे कि शाम का समय रहे, शाम मतलब अंधेरा नहीं होना चाहिए, उजाला ही रहे, लेकिन धूप ना हो। तो उस समय अगर आप स्प्रे करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। स्प्रे करते समय बहुत तेजी से स्प्रे करना है ताकि वो छूट जाए वहाँ से। और उसके बाद जैसे आज आपने खूब बढ़िया से प्रॉपर स्प्रे किया, फिर कल के दिन आप स्प्रे नहीं करेंगे, फिर उसके बाद परसों फिर आप स्प्रे करिए इसी इंसेक्टिसाइड का। ऐसे ऐसे करके आप एक दिन छोड़ के तीन दिन या चार बार लगातार स्प्रे करेंगे तो क्या होगा ना कि ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी और फिर वापस नहीं आएगी। तो हफ्ते में आप क्या करिए, लगभग तीन बार इसका स्प्रे करिए एक दिन छोड़ के, और उसके बाद फिर हफ्ते में दो बार करिए, फिर हफ्ते में एक बार करिए। ऐसे ऐसे करके आप घटाते जाएंगे तो देखेंगे आप कि धीरे धीरे प्लांट से सारी मिलीबग हट गई है। इस समय गर्मी बहुत ज़्यादा है तो इसलिए मैं किसी केमिकल इंसेक्टिसाइड का स्प्रे नहीं कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे नीम ऑयल का ही स्प्रे किया है। लेकिन अगर विंटर वगैरह है तो आप केमिकल स्प्रे भी कर सकते हैं, उससे क्या होता है रिजल्ट थोड़ा जल्दी मिलता है। लेकिन यह है कि अगर आप ऑर्गेनिक स्प्रे करते हैं तो फिर क्या होता है, बटरफ्लाइज आती हैं, हनी बीज आती हैं, तो वो और देखने में थोड़ा सा अच्छा लगता है।
पर जो तरीका मैंने बताया, इस तरीके से अगर आप स्प्रे करते हैं तो फिर पौधों में बिल्कुल भी कीड़े नहीं रहेंगे। तो gudhal के पौधे से संबंधित सारी जानकारी मैंने बता दी है। इसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन, कोई कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।